हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Lord Buddha study centre Dharha के यूट्यूब चैनल में। आज मैं सुरेंद्र कुमार आप सभी साथियों के लिए लेके आया हूं खान सर का जो एनटीपीसी का प्रैक्टिस सेट आया है, उसी से फर्स्ट सेट का फर्स्ट सेट का आपके साथ मैं 40 जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन करवाऊंगा। और मैं बता दूं, यदि इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा, उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहाँ 100 क्वेश्चन का आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा। उसी देखिए दे दिया गया है, आप उसको डाउनलोड करके बना सकते हैं। और मैं बता दूं, कुछ क्वेश्चन आपको इस बुक में यानी सेट में आपको मिसप्रिंट देखने को मिल सकता है, तो उसको मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में आपके साथ में चर्चा कर लूँगा, कौन सा क्वेश्चन आपको मिसप्रिंट है उसी को आप सही करके बनाइएगा, आंसर आपको करेक्ट आ जाएगा। तो चलिए इस वीडियो में फिलहाल आपके साथ मैं 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करता हूँ। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर एक की ओर। जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन नंबर एक आपका कहता है, एक नंबर क्वेश्चन कहता है, शिवालिक की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? शिवालिक की जो पहाड़ी है ये किस राज्य में है? देखिए साथियों, इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी हिमाचल प्रदेश में। अब देखिए इसके बारे में थोड़ा ध्यान से समझते हैं। ये जो है शिवालिक, ये आपको हिमालय का एक क्या है, हिमालय का ही एक गिरिपद पहाड़ी है। क्या है? गिरिपद पहाड़ी है। और इसकी औसत, इसकी औसत ऊंचाई जो है आप नोट कर सकते हैं 600 मीटर। इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? 600 मीटर है। आगे का क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दो, इसको भी समझते हैं। दो नंबर क्वेश्चन को, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला अंतराग्राहिक अभियान था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी मंगल मिशन। आंसर क्या हो जाएगा? मंगल मिशन आपका आंसर हो जाएगा। और देखिए इसमें देखिए एक क्वेश्चन आपको मैं बता रहा हूं इसी से संबंधित। इसमें देखिए कहता है यह जो है मंगल मिशन, इसके बारे में ध्यान सुनिएगा। मार्स ऑर्बिटर मिशन को मंगलयान भी कहते हैं। यह भारत का पहला, ये जो है मार्स ऑर्बिटर मिशन को मंगलयान कहते हैं। क्या कहते हैं? मंगलयान भी कहते हैं। यह भारत का पहला अंतर्ग्राहिक अभियान है और इस यान को, यानी इस यान को जो है आपको प्रक्षेपित किया गया इसरो के द्वारा। किसके द्वारा? इसरो के द्वारा इसको प्रक्षेपित किया गया। अब देखिए कब किया गया, ये किया गया आपको पाँच नवंबर, पाँच नवंबर 2013 को। ये चीज आप नोट कर सकते हैं, इसको प्रक्षेपित किया गया पाँच नवंबर 2013 को इसको प्रक्षेपित किया गया। अब देखिए यह यान 24 सितंबर, एक चीज और नोट कर सकते हैं, यह यान जो है 24 सितंबर 2014 को, 2014 को, 2014 को मंगल की कक्षा में स्थापित हो गया। यानी ये जो है गया कब, इसको देखिए प्रक्षेपित किया गया आपको 5 नवंबर 2013 को, और ये मंगल की, मंगल ग्रह जो है इसकी कक्षा में स्थापित हुआ आपको 24 सितंबर 2014 को। अब देखिए इससे संबंधित आपको मैं एक क्वेश्चन और बता रहा हूँ। एशिया का प्रथम देश, एशिया का प्रथम देश तथा अपने पहले प्रयास में मंगल पर पहुंचने वाला, मंगल पर पहुंचने वाला विश्व का पहला देश, विश्व का पहला देश कौन बन गया? तो ये बन गया आपको भारत। ध्यान से सुनिएगा, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। एशिया का प्रथम देश तथा, एशिया का प्रथम देश तथा अपने पहले प्रयास में मंगल पर पहुंचने वाला विश्व का पहला देश बन गया। एशिया में भी पहला और विश्व में भी पहले प्रयास में मंगल पर पहुंचने वाला पहला देश कौन बना? तो ये बना आपको अपना भारत। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन, पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों है? इसका देखिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण। अगला क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्वेश्चन है प्रेरक कौशल मस्तिष्क के कौन से भाग के साथ संबंधित है? इसका आंसर क्या होगा साथियों? आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, ललाट भाग, एक आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए पांच नंबर, प्रोटोजोआ के अलावा कौन सा एंजाइम प्राणी जनित के सभी सदस्यों में मौजूद हैं? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। पांच नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा चार, यानी एमिलेस। आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार एमिलेस। छह नंबर क्वेश्चन देखिए, तरल पदार्थ के क्वथनांक पर क्या होता है? इसका आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, तापमान नियत रहता है। इसका आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, सेवन नंबर क्वेश्चन, वातावरण की सॉरी वातावरण का वह स्तर जो इलेक्ट्रॉन्स और धनात्मक आयन के कुछ अंशों के मिश्रण से बना है क्या कहलाता है? देखिए क्या कहलाता है, इसका आंसर हो जाएगा आपका दो नंबर ऑप्शन, यानी आइनोस्फीयर कहलाता है। क्या कहलाता है साथियों? आइनोस्फीयर, दो नंबर आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसका देखिए ये क्वेश्चन जो है आपको कथन कारक है। क्या है? कथन कारक। अब देखिए इसको समझते हैं। एक नंबर में कहता है फिशिंग कैट जो है आपको चिल्का झील की राजदूत बनी। अगला देखिए दो में कहता है चिल्का झील एशिया का सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी क्या है? लेगून झील है। अब देखिए साथियों इसमें जो क्वेश्चन कहा, देखिए दोनों सही है, कथन क्या है, दोनों सही है। इसका आंसर चलिए देखते हैं क्या हो जाएगा। अब देखिए और दोस्तों ऐसा क्वेश्चन है तो आपको दोनों जो कथन दिया हो उसके बारे में डिटेल्स जानकारी होनी चाहिए, तब आप सही कर सकते हैं। इसका देखिए आंसर क्या हो जाएगा, दोनों सही हो जाएगा, एक एवं दो दोनों सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नौ, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। क्वेश्चन नंबर नौ, चलिए इसको समझते हैं। क्वेश्चन आपका कहता है प्रश्नकाल के बाद लोकसभा के किसी सदस्य द्वारा जनता के महत्व के किसी निश्चित विषय पर विचार विमर्श हेतु कार्यकारी का ध्यान आकर्षण के लिए रखा गया प्रस्ताव क्या कहलाता है? तो देखिए दोस्तों ये क्या कहलाता है, इसका देखिए आंसर क्या होगा, आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर तीन, स्थगन प्रस्ताव कहलाता है। कैसा प्रस्ताव हो जाता है तो वो आपको स्थगन प्रस्ताव कहलाता है। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए दस, चलिए इसको देखते हैं। दस नंबर क्वेश्चन, मौद्रिक नीति का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? मौद्रिक नीति का मुख्य उद्देश्य क्या होता है साथियों? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर देखिए दस नंबर का हो जाएगा आपका तीन नंबर ऑप्शन, तीन नंबर ऑप्शन आंसर हो जाएगा मूल्य स्थिरता के साथ आर्थिक विकास को प्रोत्साहन करना। इसका आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, वह एकमात्र वाइसराय कौन थे जिनकी भारत में हत्या हुई थी? अब देखिए कौन वाइसराय था जिसको भारत में हत्या कर दिया गया। इसका आंसर तो इसे हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी लॉर्ड मेयो। लॉर्ड मेयो की हत्या किसने किया था, चलिए जानते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, देखिए इसको डिटेल से थोड़ा समझते हैं, आप इसको नोट कर सकते हैं। देखिए साथियों, इसमें आपको कहता है इसका हत्या हुआ था, लॉर्ड मेयो का हत्या हुआ था। इसका हत्या कब हुआ था सबसे पहले ये जानते हैं। इसका हत्या हुआ था आपको आठ फरवरी, आठ फरवरी अठारह सौ बहत्तर को लॉर्ड मेयो की हत्या हुआ था। अब देखिए इसका जो हत्या हुआ था अंडमान द्वीप के, अंडमान द्वीप के पोर्ट ब्लेयर में। कहाँ हुआ था? पोर्ट ब्लेयर में इसका हत्या हुआ था। अब देखिए हत्या किसने किया था? शेर अली अफरीदी। इसका हत्या क्या था? शेर अली अफरीदी ने लक्षद्वीप, लक्षद्वीप के पोर्ट ब्लेयर में इसकी हत्या कर दिया था। किसने किया था ये आप नोट कर लीजिएगा, शेर अली अफरीदी। अगला क्वेश्चन चलते हैं बारह नंबर। बारह नंबर क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या कहता है साथियों। क्वेश्चन आपका कहता है भारत में वित्तीय नीति के प्रमुख उद्देश्य कौन सा नहीं है? देखिए कौन सा वित्तीय नीति का उद्देश्य नहीं है। सबसे पहले देखिए आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन एक ही हो जाएगा, यानी अर्थव्यवस्था में तरलता को बढ़ाना। ये क्या है? वित्तीय नीति का प्रमुख उद्देश्य नहीं है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? इसका देखिए आंसर क्या हो जाएगा, तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, मैडम ब्लाडी बॉस्टक। अगला देखिए, अब देखिए दोस्तों इससे एक क्वेश्चन और बनता है, इसका स्थापना, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुआ था? इसका देखिए स्थापना हुआ था, उसको नोट कर लीजिएगा, सत्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर। थियोसोफिकल सोसाइटी का स्थापना सत्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर को हुआ था। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? ये आप जानते होंगे, भारत के प्रथम फील्ड मार्शल थे आपको जनरल मानिकशॉ। कौन थे साथियों? देखिए इसमें आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार, जनरल मानिकशॉ। अगला क्वेश्चन देखिए, ये कथन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है।
अब देखिए आपको कथन देखिए इसमें कहता है, किसका कथन है, देखिए कहता है धरती सभी के लालच के लिए नहीं बल्कि सभी की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पर्याप्त साधन उपलब्ध कराती है। यह कथन किसने कहा था? अब देखिए साथियों, आपको मैं इसके बारे में कुछ बता दे रहा हूं। जैसे क्या होता है, कुछ क्वेश्चन पे आप विश्वास नहीं कर सकते हैं, ये क्वेश्चन का आंसर ये होगा। उसी तरह से क्या होता है, इसमें सबसे पहले देखिए आंसर जानते हैं। आंसर देखिए क्या हो जाएगा, तो आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, महात्मा गांधी। अब देखिए महात्मा गांधी जी का ऐसा बहुत सा कथन है जो आप सोचेंगे नहीं कि महात्मा गांधी इसका आंसर हो सकता है, लेकिन होता क्या है, आंसर वही होता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें, ये कथन को आप इसको नॉर्मली वे में ले सकते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपका सोलह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है उसको समझते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है पुर्तगाल के सांसद, पुर्तगाल के सांसद डुआर्टे पचेको को 2020 से 23 के तीन साल के कार्यकाल हेतु अंतर सदस्य सॉरी दोस्तों अंतर संसदीय संघ आईपीयू के तीसवें अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। आईपीयू का मुख्यालय कहाँ है? तो आईपीयू का मुख्यालय कहाँ है, इसका देखिए आंसर क्या हो जाएगा सोलह नंबर क्वेश्चन का। देखिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, क्या हो जाएगा, जिनेवा स्विट्जरलैंड। आईपीयू का मुख्यालय हो जाएगा आपको जिनेवा स्विट्जरलैंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए सत्रह, गहरे समुद्र के गोताखोरों की ऑक्सीजन आपूर्ति में हीलियम मिलाई जाती है क्योंकि, अब देखिए हीलियम क्यों मिलाई जाती है, इसका देखिए चार ऑप्शन आपको दिया गया है, चार ऑप्शन दिया गया है। आंसर क्या हो सकता है, देखिए आंसर हो जाएगा सबसे नीचे में जो आपका ऑप्शन दिया गया है चार नंबर ऑप्शन, क्या हो जाएगा, चार नंबर ऑप्शन हो जाएगा आपका आंसर दिया गया है आपका। यह उच्च दाब पर नाइट्रोजन की अपेक्षा खून में कम घुलनशील होती है, इसीलिए। अगला क्वेश्चन है आपका अठारह नंबर दिया गया है, टेरिलीन एथिलीन ग्लाइकॉल और किस अम्ल का संघनन बहुलक है? इसका देखिए आंसर क्या होगा अठारह नंबर क्वेश्चन का। अठारह नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार। क्या हो जाएगा? चार नंबर ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा टेरे फलेथिलिक अम्ल। क्या है? टेरे फथेलिक अम्ल। इसका देखिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन चार। अगला क्वेश्चन देखिए उन्नीस नंबर, भारतीय, अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय महासागर में सबसे छोटा द्वीप देश कौन सा है? सबसे छोटा द्वीप देश कौन सा है? अगला क्वेश्चन देखिए, सॉरी, इसका देखिए आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका एक, यानी मालद्वीप हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मालद्वीप आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? लोक लेखा सदस्य जो होता है, लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? इसका देखिए आंसर क्या होगा? इसका देखिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, लोकसभा अध्यक्ष करता है। कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। अगला क्वेश्चन आते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीस कहता है, निम्नलिखित में से कौन संवैधानिक संस्था नहीं है? साथियों कौन संवैधानिक संस्था नहीं है? इक्कीस का आंसर क्या होगा? इक्कीस का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, कर्मचारी चयन आयोग। कर्मचारी चयन आयोग ये क्या है? ये आपको संवैधानिक संस्था नहीं है, कर्मचारी चयन आयोग। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए बाईस, बाईस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन चार को देखते हैं। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति के चुनाव में निम्न में से कौन भाग लेते हैं? राष्ट्रपति के चुनाव में निम्न में से कौन भाग लेते हैं? इसका देखिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, यानी संसद के दोनों सदनों एवं राज्य विधान सभा के सभी निर्वाचित सदस्य। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर देखिए तेईस कहता है, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी के सहयोग से जनजाति सहकारी विपणन विकास फेडरेशन ऑफ इंडिया और ये क्या है ट्राइफेड और Chhattisgarh minor forest production federation द्वारा देखिए यहाँ आपको क्वेश्चन बना, क्या बना क्वेश्चन बना, tech for tribals, tech for tribals पहल लॉन्च किया है, टेक फॉर ट्राइबल्स लॉन्च किया है किस आईआईटी ने? इसका देखिए तेईस नंबर का आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा आपको आईआईटी कानपुर। आंसर क्या हो जाएगा साथियों, एक नंबर आंसर हो जाएगा आईआईटी कानपुर। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए चौबीस नंबर, इसको समझते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन जो है, लाल रंग की रोशनी में हरे रंग के पत्ते वाले पौधे कैसे दिखेंगे? ये देखिए आंसर हो जाए आपका काला, दो आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पच्चीस नंबर दिया गया है, तटीय मैदानों और उत्तर भारतीय मैदान में उत्कृष्ट मिट्टी के प्रकार हैं, कौन से मिट्टी के प्रकार हैं? पच्चीस का आंसर क्या होगा? चलिए पच्चीस का आंसर जानते हैं। पच्चीस का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, यानी जलोढ़ हो जाएगा, जलोढ़ मिट्टी हो जाएगा आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए साथियों, आपका क्वेश्चन नंबर छब्बीस, इसको समझते हैं। छब्बीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है, प्रति व्यक्ति आय मापने के लिए निम्न में से किस फॉर्मूला का इस्तेमाल किया जाता है? इसका देखिए आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, राष्ट्रीय आय बट्टे कुल जनसंख्या, राष्ट्रीय आय बट्टे कुल जनसंख्या, चार नंबर चार नंबर ऑप्शन में जो दिया है वही फार्मूला का यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको देखिए इधर क्वेश्चन और इस साइड आपका ऑप्शन दिया गया। क्वेश्चन देखते हैं, भारत में अंग्रेजों के लिए फ्रांसीसी चुनौती निम्नलिखित में से किस युद्ध के बाद समाप्त हो गई? चलिए इसका देखिए आंसर देखते हैं क्या हो जाएगा। देखिए आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का आंसर क्या होगा, तो देखिए आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन तीन, यानी वांडीवाश के युद्ध के साथ, वांडीवाश के युद्ध के साथ। तो देखिए वांडीवाश का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ साठ में वांडीवाश का युद्ध हुआ था सत्रह सौ साठ। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, अट्ठाईस कहता है पीवीसी किसके बहुलीकरण के बाद गठित होता है? पीवीसी, इसका आंसर क्या होगा साथियों? देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का आंसर हो जाएगा अभी से आपका ऑप्शन नंबर चार, विनाइल क्लोराइड। आंसर क्या होगा? विनाइल क्लोराइड आंसर हो जाएगा चार, चार नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, भाषा के आधार पर निम्नलिखित में से किस राज्य का गठन हुआ था? भाषा के आधार पर किस राज्य का गठन हुआ था? क्वेश्चन नंबर उनतीस का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था। आंध्र प्रदेश का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरपन में। भाषाई आधार पर उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए तीस। क्वेश्चन आपका कहता है, क्वेश्चन है अपचयन रेडॉक्सन अभिक्रिया में क्या होता है? देखिए ये रेडॉक्सन जो अभिक्रिया है, रेडॉक्स अभिक्रिया, इसमें देखिए क्या होता है। तो चलिए इसका देखिए आंसर जानते हैं। तीस नंबर क्वेश्चन, तीस का जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपको तीन नंबर ऑप्शन। क्या होता है? हाइड्रोजन की वृद्धि होती है, यानी अपचयन में क्या होता है? हाइड्रोजन की वृद्धि होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इकतीस कहता है सिनेगॉग निम्नलिखित में किसका पूजा स्थल है? सिनेगॉग जो पूजा स्थल है ये किसका पूजा स्थल है? अब साथियों इसका देखिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन। इकतीस का आंसर क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा, यहूदियों का। यहूदियों का पूजा स्थल जो होता है उसको क्या कहते हैं? सिनो सिनेगॉग कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर देख लीजिए बत्तीस। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए, बत्तीस देखिए क्वेश्चन देखिए कहता है कौन सा सुमेलित गलत है, कौन सा सुमेलित गलत है। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा बत्तीस नंबर, देखिए ये आपको सही है, विटामिन के रक्तस्राव, विटामिन ए रतौंधी, विटामिन ई क्या है रिकेट्स। अब देखिए बत्तीस का आंसर क्या होगा दोस्तों, देखिए यही गलत है, एस्कॉर्बिक विटामिन सी होता है, एस्कॉर्बिक विटामिन सी ये भी सही है, और ये ये क्या है विटामिन ई, विटामिन ई जो होता है आपको क्या होता है, इसे जनन क्षमता पे प्रभाव पड़ता है। क्या होता है? जनन क्षमता पे प्रभाव पड़ता है, लेकिन इसमें क्या दिया है रिकेट्स दिया है। रिकेट्स जो होता है आपको विटामिन डी के कारण होता है, किसके कारण? डी के कारण। और ई जो होता है आपको जनन क्षमता पे प्रभाव पड़ता है। यहाँ क्या होना चाहिए, यहाँ देखिए जनन क्षमता होना चाहिए, लेकिन यहाँ दिया है रिकेट्स दिया है। रिकेट्स होता है विटामिन डी के कारण। इसका देखिए आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ही बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन दिया हुआ आपका छत्तीसगढ़ लौह और इस्पात का कारखाना कहाँ स्थित है? अब देखिए ये आपसे पूछता है छत्तीसगढ़ में लौह और इस्पात कारखाना कहाँ स्थित है। इसका देखिए आंसर क्या हो जाएगा तैंतीस नंबर क्वेश्चन का, इसका देखिए आंसर हो जाएगा आपको तीन नंबर ऑप्शन भिलाई। कहाँ है? भिलाई में। अब देखिए ये जो हुआ था भिलाई में, ये आपको इस्पात संयंत्र का स्थापना हुआ था। ये भारत का पहला क्या है? उत्पाद यंत्र है। ये कारखाना क्या है? भारत का पहला इस्पात उत्पाद संयंत्र था। अब देखिए इसका स्थापना हुआ था सोवियत संघ, सोवियत संघ के सहायता से। किसके संघ के सहायता? सोवियत संघ की सहायता से 1955 में, 1955 में हुआ था। अब देखिए ये आपको दूसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत रखा गया। किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत? दूसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत इसको रखा गया। अगला क्वेश्चन देखिए चौंतीस नंबर। देखिए साथियों ये क्वेश्चन आपका पूछा गया क्वेश्चन है। अभी फिलहाल में जो एनटीपीसी का एग्जाम हो रहा है उसी में पूछा गया क्वेश्चन, निम्नलिखित व्यक्तियों के किस समूह ने भौतिक का नोबेल पुरस्कार जीता? देखिए नोबेल पुरस्कार भौतिक का जो जीता, देखिए कौन सा, कौन कौन से व्यक्ति को दिया गया, इसका देखिए आंसर आपको दिया गया। ये क्वेश्चन आप याद कर लीजिए। चौंतीस नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो तीन नंबर हो जाएगा, रोजर पेनरोज। और दिया गया आपका रेइन हाई गेनलज और एंड्रिया गेज, ये तीन को दिया गया आपको भौतिक का नोबेल 2020 में। तो आप इसको याद कर लीजिए अच्छी तरह से। अगला क्वेश्चन देखिए दिया गया आपका पैंतीस नंबर, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्तीय आपात का वर्णन है? वित्तीय आपात का वर्णन है। चलिए वित्तीय आपात, चलिए इसका देखते हैं आंसर क्या दिया हुआ है। आंसर देखिए हो जाएगा आपका पैंतीस नंबर, वित्तीय आपात जो होता है अनुच्छेद 360, अनुच्छेद 360 वित्तीय आपात। और साथियों मैं बता दूं राष्ट्रपति शासन कितना होता है? छप्पन में, 356 में। और देखिए राष्ट्रीय आपात जो होता है, ये देखिए ये आपको सॉरी ये आपको राष्ट्रपति शासन होगा तीन सौ छप्पन और तीन सौ बासठ सॉरी तीन सौ बावन जो होगा, तीन सौ बावन ये हो जाएगा आपका राष्ट्रीय आपात और ये हो जाएगा आपका वित्तीय आपात। ये क्या हो जाएगा? वित्तीय आपात, ये राष्ट्रपति शासन और ये हो जाएगा आपका राष्ट्रीय आपात हो जाएगा। तो तीन आपातकालीन से आपका क्वेश्चन हो गया, यानी राष्ट्रपति शासन के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन देखिए छत्तीस नंबर, कहता है रिफ्ट घाटी में भारत की कौन सी नदी बहती है? रिफ्ट घाटी में भारत की कौन सी नदी बहती है? तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस का आंसर हो जाएगा साथियों, छत्तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर दो हो जाएगा, यानी ताप्ती नदी। क्या हो जाएगा आंसर? ताप्ती नदी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस, 2020 का फ्रेंच ओपन का खिताब किसने जीता? 2020 का फ्रेंच ओपन का खिताब किसने जीता?
ये भी क्वेश्चन में कंफ्यूजन होते रहता है, इसीलिए इसको भी आप याद कर लीजिएगा। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, यानी राफेल नडाल। फ्रेंच ओपन 2020 किसने जीता? तो राफेल नडाल ने। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए अड़तीस, कहता है सुमेलित सही है। तो कौन सा सुमेलित सही है? तो निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित सही है? तो ये कहता है कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश। देखिए कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, कथकली। अब देखिए कथक क्या है? कथक, कथक देखिए, अब देखिए कौन सा कहता है सही है? देखिए यही आपको बिल्कुल सही है, ये क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी देखिए अब इसको क्या कीजिए, इसको देखिए आपको मैं बता दे रहा हूँ, कुचिपुड़ी जो है ये आंध्र प्रदेश संबंधित है, ये आपका सही है। अड़तीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वैसे कथकली केरल का होता है, कथकली केरल का होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उनचालीस, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों के निर्वाचन की अवधि कितने समय के लिए होती है? उनचालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा साथियों? देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर, यानी कितने समय के लिए होता है? दो साल के लिए, दो साल की अवधि होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतिम क्वेश्चन होगा और ये भी क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन से कौन से वे दो राजवंश थे जो खिलजी वंश से पहले खिलजी वंश से पहले थे? तो अब देखिए खिलजी वंश से पहले, इसमें चलिए आपको पहले आंसर बता दे रहा हूँ, एक ट्रिक बताने का प्रयास करूंगा। देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा आंसर, यानी गुलाम वंश एवं तुगलक वंश, इसका आंसर ये हो जाएगा। तो चलिए साथियों आज के वीडियो में इतना ही। देखिए अब इसका मैं पीडीएफ आपको दे दूंगा, पीडीएफ दे दूंगा, आप कुछ क्वेश्चन बना के देखिएगा। इसको देखिए आप क्या कैसे बनाएंगे, इसका आंसर आप कमेंट कीजिएगा क्या हो सकता है। चलिए और देखिए इसमें आपको मिस दिया गया था क्वेश्चन, चलिए इसमें भी चर्चा कर लेते हैं। इसमें देखिए एक हो जाएगा, ये उन्नीस यहाँ मान के आप बनाइएगा तब आपका आंसर आएगा, नहीं तो आप गलत आंसर लगा लेंगे, फिर आप आंसर मिलाएंगे कहेंगे कि आंसर ही गलत है। कुछ क्वेश्चन आपको मिसप्रिंट और चलिए कुछ क्वेश्चन और चलते हैं आपके साथ चर्चा करते हैं। देखिए अब आप ये क्वेश्चन बना के कमेंट कीजिए का आंसर क्या हो सकता है। ये क्वेश्चन कंफ्यूजन का है, इसका आंसर क्या होगा आप ये कमेंट कर सकते हैं। तो ये सब कंफ्यूजन का क्वेश्चन था, थोड़ी बहुत इसमें परेशानी है, लेकिन देखिए मैं ये नहीं कहता गलत है, लेकिन आप कमेंट कीजिए आंसर क्या हो सकता है। डाउटेबल क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेंगे। इसीलिए साथियों मेरे ख्याल से आप इस सभी जो मैं इसका आपको पीडीएफ दूंगा उसको आप डाउनलोड करके ज़रूर बनाइए। और एक चीज़ क्वेश्चन अब देखिए, सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको ये रीजनिंग का सतासी नंबर, इसको तो बनाइएगा ही बनाइएगा। आपको लगेगा आसान, लेकिन जब आप आंसर मिलाएंगे और सोचेंगे तो आप कहेंगे ये आंसर बिल्कुल सही है। इसीलिए ये भी क्वेश्चन आप जरूर बनाइएगा। साथियों आज की वीडियो में इतना ही था, फिर अगले वीडियो में आते हैं, तब तक के लिए जय हिंद। मेरे आप टेलीग्राम ग्रुप जुड़ जाइएगा, वहाँ आपको पीडीएफ मिलते रहेगा। Thank you साथियों, फिर अगले वीडियो मिलते हैं।